आपका स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल एजे आयरविदा मुद्स तो आज हम आपको बताएंगे देखो एक ऐसा नुस्खा बताने जा रहा हूं मैं इस नुस्खे को करके आपकी जो बिल्कुली खतम हो चुके जो लोग बिल्कुली जिनको टाइमिंग की बहुत ज्या ये जो treatment लिखा हुआ है वो सुसरुस स्था में लिखा हुआ है आपको मैं विल्कुल फ्री में बता दे जैसे आपको 10-15मिनट या 20मिनट आपको करनी है तो एक बार में हो नहीं जाएगी यह तो पागल बनाने वाली बात होती है यह खालो इतने दिन तक एक लगातार कुछ दिनों तक यूज करने से आपकी टाइमिंग बढ़ती है ऐसी बात नहीं बढ़ेगी आपको क्या करना है आपको धतूरे के धतूरे के बीज लेकर आने आपको ठीक है धतूरे के बीज लेकर आने आपको धतूरे के बीजों को पीसना है जैसे आपको टाइमिंग आपकी बढ़ानी है बहुत जादा टाइमिंग करनी है धतूरे के बीजों को पीसना है पीसने के बाद उस धतूरे के बीजों को खुब म अब उस लेप को जो आपने लेप बनाया है धतूरे के बीजों का और शहद का जो लेप बनाया है उसको संभुक करने से कुछ दिर पहले माने आपने टाइम आपने संभुक करने जा रहा है ठीक है मानने के चलो आप आदा घंटे बाद करेंगे तो आदा घंटे पहले 20 मिनट पहले आप उस लेप को अपनी नाभी में लगा लें और उसको सूखने दें लगा कर उसको सूखने दें मतलब 20 मिनट तक टोसमार करें तो 20 मिनट बाद आप संभो क्रिया कर सकते हैं इससे हैं पहले दिन आपकी 6-7 मिनट पड़े गी दूसरे दिन 7-8 हो जाएगी तीसरे दन से आठ हो जाएगी फिर ऐसे करके आपकी दस से पंदरा मिट आराम से हो जाएगी अगर साथ दिन तक इसको निरंतर इस काम को करते हैं अगर आप तो ठीक है निरंतर अगर साथ दिन तक यह काम करते हैं तो आपकी यह टाइमिन है बहुत अच्छी हो जाएगी उसके बाद हम पे नहीं बच्चों पर पड़ेगा पढ़ता है किसी का गलत खाओ तो पड़ेगा सिधी बात है हमारे पास ये देशी कामदेप कार नी इक कर इसके साथ मैं तिला और देता हूं गलत पर लगाने के लिए तो इस आको मैंने त्यार किया है टांविग के लिए इसको आप रात को सोते समय संभोग करने से 10 मिनिट पहले आधा चम्मच पाउडर दूद के साथ खाएं ओयल लिंग पर लगाएं ओयल भी इसके साथ देता हूं इसका जो प्राइज है बहुत कम है बारास रुपए में आप ले रेना इसको और तिला को और उसके एक सो पचास रुपए कुरियर चाहिए दे देना इंडिया इंडिया के लिए ठीक है तो बस यही था अगर लेना चाहे तो ले सकते हैं नहीं लेना चाहें कोई बात नहीं नीचे डिस्कूशन नमबर दिया जाता है आप कॉल सकते हो वर्टसप कर सकते हो बेज ज़क जो भी पूछना पूछो आराम से यह मत को यह तो बड़े आदमी है अब पुछ पहून करें उठाएंगे नहीं उठाएंगे अरे करो मैसेज कर दो कर दो वाइस मेसेज कर दो एजowej यह बात अगर कोई लड़का यह समझे एजे भाई का B.A.M.S. कम्पलीट हो गया है M.S. की तैयारी करना हूँ या तो M.S. करूँगा या M.D. करूँगा अब देखो क्या करको M.D. तो मेरे मन का नहीं है मुझे सर्जीकल लाइन में जाना है सर्जीरी वाली बह। सारे लोग कैंसर से पीड़ित हैं पत्री के स्टोन बहुत सारे किड्नी स्टोन गाल स्टोन ऐसे ब्लिड़ावे स्टोन बहुत सारे लोग परिशान है तो मैं सोच रहा हूँ कम पैसों में और उनका ट्रीटमेंट करूँ या फिर उनको फिरी में मुहईया कराओं ऐसी चीजें कि आज कल ऑपरेशन के नाम पे दद दिन भी पंद्रे-पंद्रे दिन लोग उसमें थेटर में पढ़े डाले रहते हैं कभी कई डाल दिया कभी कई डाल दिया कि आज यह है आज वो है ऐसे करके बात होती है दस जार के उन पर एंट लेते हैं 50,000 बताओ इतनी अजलियत है तो मैं इस समस्या को खतम करना चाहता हूं तो मेरा साथ देना ठीक है दवाई भाई खरीदा करो ताकि एजे भाई का सपना पूरा हो सके आप लोगों कोई फायदा होगा जब कुछ कमा भी लूँगा तो आप लोगों अब मैं चलता हूं और पता है बहुत पढ़ता हूं अब मैं पूरी पूरी रात पढ़ता हूं इसलिए वीडियो नहीं आप आ रही है चलो ठीक है अब बस आपको सब कुछ बताने की जरूरत नहीं है पर आप लोगों की तो देन है सब बताने की जरूरत हो या ना हो है ना सब आप लोगों की देन है तो भाईया आप लोगों को बताने पड़ेगा और ऐसे नुस्खे जो हम बता रहे हैं यह नुस्खे जो मैंने दिये हैं यह बहुत अच्छे नुस्खे भाई साहब अगर यूज करोगे मैं कभी गलत चीज आपको बताता नहीं हो जूंटी चीज है जैसे emergency में क्या use करना चाहिए तो वह भी मैं बताया करूंगा और हां बताया करूं इसके लिए अगर हां बताया करूं एलोपैथिक के बारे में तो मुझे हाँ एजय बाताया करो ऐसी करके वीडियो को लाइक जरूर कर देना मेरे वीडियो बहुत कंभ आते देखते तो सब लोगों पर लाइग नहीं करते हो कर दिया करो यार ठीक है? I love you सब लोगों को बहुत बहुत I love you कोई भी समस्या हो एजे भाई से पूछो अगर पैसे नहीं है अरे हटो यार ठीक हो जाओ बाद में दे दिना ठीक है? हाँ, बस